एपिसोड नंबर 69 की स्टार्टिंग होती है और किन लुआई उस रेस्टोरेंट एम्प्लॉय को फोन देते हुए कहती है, मिस्टर ली मोरिंग रेस्टोरेंट में है और वो अपना ये फोन भूल गए हैं, तो प्लीज उन्हें ये फोन पहुंचाने में मेरी मदद करे। तब वो लेडी कहती है, हाँ ठीक है। फिर सीन शिफ्ट होता है और हमें ली दिखाया जाता है, जहाँ वो मन में कह रहा होता है, किन लुआई को ये सब खाना बहुत पसंद है, वो अगर ये खाना देखेंगी तो बहुत खुश हो जाएंगी। और तभी वहाँ जॉय और म्यूलिंग पहुँच जाते हैं और म्यूलिंग आते हुए ली से कह रही होती है, ली तुमने इतना सारा खाना क्यों ऑर्डर किया, हम तीन लोग इतना सारा खाना कैसे खाएंगे, आधा खाना बर्बाद हो जाएगा। और जॉय आते हुए कह रहा होता है डैड, और उन दोनों को आता देख ली शॉक्ड हो जाता है और मन में कहता है, ये लोग यहाँ पर क्या कर रहे हैं। और म्यूलिंग ली के पास आकर उससे कहती है, जॉय को यहीं लाने का सोच रही थी, अभी अचानक मुझे तुम्हारे असिस्टेंट का कॉल आता है जो मुझे बताता है कि तुम हमारा पहले से ही यहाँ इंतजार कर रहे हो। और फिर ली कहता है, मेरा असिस्टेंट। वहीं म्यूलिंग कहती है, जॉय आकर यहाँ बैठ जाओ और खाना खाओ। फिर वो ली से कहती है, वैसे तुम आमतौर पर फीमेल असिस्टेंट हायर नहीं करते, लेकिन तुमने आज उसे फोन क्यों दिया। भी वो लेडी वहाँ आ जाती है और कहती है, एक्सक्यूज मी मिस्टर ली, मुझे उन मैडम ने आपको ये फोन देने को कहा। फिर ली उससे वो फोन ले लेता है और मन में कहता है, किन लुआई मैंने तुमको अंडर एस्टिमेट किया। फिर सीन शिफ्ट होता है और वहीं किन लुआई जा रही होती है और कुछ लोग उसका पीछा करते हैं और फिर किन लुआई पीछे मुड़ती है और उन लोगों को देख मन में कहती है, दो छोटे चूहे मेरा पीछा कर रहे हैं और उन्हें क्या लगता है कि मैं अंधी हूँ। फिर किन लुआई एक छोटी सी गली में जाती है और कुछ देर बाद वो दो लोग भी उस गली में आते हैं। उनमें से एक व्यक्ति कहता है, वो कहाँ गई? फिर दूसरा व्यक्ति कहता है, हमने साफ तौर पर देखा वो यहीं आई थी और वो यहीं कहीं होंगी, चलो उसे ढूंढते हैं और मुझे विश्वास नहीं होता कि वो यहाँ से कहीं जा सकती है। तभी किन लुआई आकर उन दोनों को पीट देती है और फिर कहती है, तुम लोग कौन हो और मेरा पीछा क्यों कर रहे हो? फिर वो दोनों खड़े होते हैं और आगे बढ़ क्रीपी स्माइल देते हुए कहते हैं, ए तुमको ये जानने की जरूरत नहीं है कि हम कौन है, बस तुम एक अच्छी लड़की बनो और हमारे साथ चलो। और फिर किन लुआई उसके प्राइवेट पार्ट पर मारते हुए कहती है, बात नहीं करोगे फिर मैं तुम्हें जब तक मारूंगी जब तक तुम बात नहीं करते। और किन लुआई के मारने से उस व्यक्ति के अंडे टूट जाते हैं और फिर दूसरा व्यक्ति उसे संभालते हुए कहता है, क्या तुम ठीक हो? उस व्यक्ति की जान निकल चुकी हुई होती है और फिर किन लुआई डंडा लेकर आती है और उस व्यक्ति से कहती है, बोलो तुमको यहाँ किसने भेजा है? फिर वो पहला व्यक्ति आगे बढ़ते हुए कहता है, भागो। दूसरा व्यक्ति उसे देख मन में कहता है, वो इतनी जल्दी ठीक हो गया। तभी किन लुआई उस व्यक्ति के शोल्डर पर हाथ रखते हुए कहती है, रुक जाओ, कहाँ भाग रहे हो? फिर वो व्यक्ति किन लुआई को मारते हुए कहता है, जाने दो मुझे। किन लुआई उसके वार से बचते हुए कहती है, तुम्हें सीखने की जरूरत है कि तुम्हें लोगों को कैसे फॉलो करना है, घर जाओ, घर जाकर प्रैक्टिस करो। फिर किन लुआई उस व्यक्ति को पंच मार देती है और फिर वो भाग कर जाते हुए कहता है, ठीक है मैं तुम्हें अगली बार देख लूंगा। इस पर किन लुआई कुछ नहीं कहती और उसके हाथ में एक बटन होता है और उसे देखकर वो मन में कहती है, अगली बार, अगली बार तुम फिर से मुझे मत मिल जाना। और गाइस इसी के साथ एपिसोड नंबर 69 यहाँ एंड होता है। पसंद आया तो लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर करें। मिलता है आपको जल्दी नेक्स्ट एपिसोड में।